जिनके चरण में सुर असुर सादर झुकाते शीश को, मेरी विनययुत वंदना उन जीन वीर जगदीश को। मेरी विनययुत वंदना उन जीन वीर जगदीश को। परात्पर गुरुवे नमः, परंपराचार्य गुरुवे नमः, परम गुरुवे नमः, साक्षात प्रत्यक्ष सद्गुरुवे नमो नमः। अनंत अनंत भाव भेदથી ભરેલી ભલી અનંત અનંત નિક્ષેપે વ્યાખ્યાની સકલ જગત હિત કારિણી હારિણી મોહ તારિણી ભવાબ્ધિ ચારિણી પ્રમાણી છે. ઉપમા આપ્યાની જેને તમા મપાઈ મેં માની છે. અહો Rajchandra બાળ ખ્યાલ નથી પામતાય જીનેશ્વર તણી વાણ જાણી તેણે જાણી છે. Guru રાજ તણી વાણ જાણી તેણે જાણી છે. નત્વા જિનેન્દ્રં ગત સર્વદોષં સર્વજ્ઞદેવં હિતદર્શકં ચ શ્રીજૈન સિદ્ધાંત પ્રવેશિકેર્યં વિરચતે સ્વલ્પધિયાં હિતાય વિરચતે સ્વલ્પધિયાં હિતાય. ઓ જય જિનેન્દ્ર. तत्व चर्चा में Shree Jain Siddhant Praveshika प्रश्न संख्या क्या चलतो तो ज्योतिष देव हो गए, वैमानिक देव, हाँ, चार सौ पैंसठ हिंदी में। हम्म, प्रश्न संख्या हिंदी में चार सौ पैंसठ पैंसठ और गुजराती में चार सौ बासठ। वास्तव में ये प्रश्न संख्या है वो ये मूल हिंदी में है, तो इसी हिसाब से चलता है सारा। अभी वो गुजराती में थोड़ा कम कर दिया है वगैरह ये सारा, तो मुख्य ऐसे चलना। वैमानिक देव कहाँ रहते हैं? उत्तर, वैमानिक देव कहाँ रहते हैं? ऊर्ध्वलोक में रहते हैं। वैसे अगर प्रश्न ऐसा है कि देव कहाँ रहते हैं तो क्या उत्तर होगा? हाँ, देव कहाँ रहते हैं तो तीनों लोकों में देव, देवलोक में देव रहते हैं। देवलोक कौन सा है? तो अधोलोक में भी देव रहते हैं, रहते कि नहीं रहते हैं? कौन कौन से देव रहते हैं? भवनवासी, व्यंतरवासी। मध्यलोक में भी देव रहते हैं, कौन कौन से देव रहते हैं? भवनवासी, व्यंतरवासी और ज्योतिष्क देव, तीनों प्रकार के देव मध्यलोक में रहते हैं। और ऊर्ध्वलोक में केवल वैमानिक देव रहते हैं। मध्यलोक कितना है? अपन कहते हैं ज्योतिष्क देव मध्यलोक में रहते हैं, तो वो तो ऊपर रहते हैं, तो मध्यलोक कैसे आ गया? तो मध्यलोक की ऊंचाई कितनी है, कौन बताएगा? जैसे ऐसा कि सात राजू है वो अधोलोक की ऊंचाई, नीचे से लगा सात राजू, तो मध्यलोक की ऐसी ऊंचाई कितनी है, वो कितना ऊंचा है? ऐसे तो असंख्य द्वीप समुद्र राजू प्रमाण है जितने भी, ऊपर कितना है? हाँ, तो जितना मेरु पर्वत की ऊंचाई है ना, वहां तक मध्यलोक है। तो मेरु पर्वत है वो, इसकी ऊंचाई कितनी है? कुल ऊंचाई एक लाख और चालीस योजन। तो उसमें से चालीस हजार नहीं, एक लाख और चालीस योजन, तो उसमें से दस हजार तो नीचे नींव है, वो अधोलोक में आ गया। और उसके ऊपर अपना पृथ्वी को धरातल है, समुद्र धरातल जो अपनी पृथ्वी है वो मध्यलोक है, ऊपर चित्रा भूमि वाला वो मध्यलोक है। तो दस हजार तो लेस कर दो उसमें से, तो नब्बे हजार हो गया।
अब नब्बे हजार और चालीस इतना मध्यलोक ये यहाँ से लगा करके वहाँ ऊँचा है। अथवा कहीं कहीं ऐसा भी आता है कि वो जो दस हजार नीचे है ना, वहाँ तक मध्यलोक है। तो पूरा एक लाख और चालीस योजन ऊँचा मध्यलोक है, इसके बाद से अधोलोक चालू होता है। तो इस प्रकार से ये मध्यलोक की ऊंचाई। हाँ, पर वो है ही, वो पर्वत ही है ना, पर्वत की चोटी को भी पर्वत ही कहेंगे, चुली का है तो। हम्म। और देवलोक का प्रारंभ कहाँ से होता है फिर? देवलोक मतलब ऊर्ध्वलोक, उसका प्रारंभ कहाँ से होता है? तो जो सुमेरु पर्वत की चुलिका है उसके जस्ट ऊपर से, उसमें गैप, कितना गैप है? एक बाल जितना गैप है, उतना आकाश प्रदेश को खाली करो तो पहला जो विमान है सौधर्म स्वर्ग का वो चालू होता है वहाँ से, और इसके आगे आगे फिर वो विमान गैप रख करके हैं। पहला युगल होगा, उसके बीच में फिर दूसरे युगल और पहले युगल के बीच में असंख्यात योजन का दूर है, वो पहले डेढ़ राजू है, फिर आधा आधा राजू है, ऐसे समझ लेना। आगे चार सौ छियासठ, मनुष्य कहाँ रहते हैं? उत्तर, तो नरलोक में। अगर इसका उत्तर ऐसे दें कि मनुष्य कहाँ रहते तो मध्य लोक में, तो उत्तर सही है कि नहीं? आधा उत्तर सही है और आधा उत्तर मध्य लोक में रहते हैं, पर पर्टिकुलर अभी प्रश्न ऐसा है कि मनुष्य कहाँ रहते हैं? नरलोक में, मध्य लोक में, ऊर्ध्वलोक में, अधोलोक में। सही कौन सा करोगे? नरलोक। सबसे निकटतम उत्तर को सही करना, अभी परीक्षा के हिसाब से सब चले, चलेगा मामला। बहुत से परीक्षा के पेपर फोड़ दिए जाते हैं प्रश्न हैं। अच्छा, नरलोक और मध्यलोक में कितना फर्क है कौन बताएगा? आकांक्षा दीदी बताएँगे। नरलोक मतलब मनुष्य लोक कितना है और मध्यलोक कितना, नहीं पता। यस, तो जितना ढाई द्वीप है उतना मध्य, उतना ही नरलोक है, मनुष्य लोक है, क्योंकि जहाँ मनुष्य रहते हैं वो मनुष्य लोक। तो मनुष्य कहाँ रहते हैं? ढाई द्वीप में मनुष्य रहते हैं। जम्बूद्वीप, लवण समुद्र, धातकी खंड, कालोदक समुद्र और पुष्करार्ध द्वीप, वहाँ तक ही मनुष्य रहते हैं। इसके आगे मनुष्य नहीं रहते हैं। फिर इसके आगे सारा मध्यलोक, असंख्य द्वीप समुद्र तक, कहाँ तक है वो? स्वयंभू रमण समुद्र तक है वो मध्यलोक का विस्तार।
मध्य लोक में तिर्यंच भी रहते हैं, मनुष्य भी रहते हैं, देव भी रहते हैं, सब रहते हैं। <laughs> उस त्रसनाड़ी, हाँ वो अढ़ाई द्वीप तो त्रसनाड़ी आई जा-, आई जाती है, हाँ उसमें आ जाता है सब। मध्य लोक के बाहर भी तिर्यंच है, परंतु अपना जितना मध्य लोक है ना वो त्रसनाड़ी में आ जाता है सारा का सारा। वो त्रसनाड़ी है तो वो सारा मध्य लोक आ जाता है, क्योंकि वो एक राजू चौड़ी है त्रसनाड़ी, और मध्य लोक का विस्तार भी एक राजू है, क्योंकि नीचे सात राजू है, फिर ऐसा कम होता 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 मध्य लोक में आते आते वो एक राजू रह जाता है, फिर ऊपर ऐसा विस्तार होता जाता है, फिर पांचवें स्वर्ग तक जाते जाते वो साढ़े पांच राजू हो जाता है, फिर विस्तार, फिर उसका संकोच होता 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 फिर छठी पृथ्वी पर जाते जाते वो फिर से वो इतना ही हो जाता है। पिस्तालीस, वो भी एक राजू होता है, और पिस्तालीस लाख योजन तो वो केवल ईषत प्रागभार पृथ्वी है। हाँ, आठवीं, आठवीं पृथ्वी सिद्ध शिला है, वास्तव में वो है, वो पिस्तालीस लाख योजन की है। पृथ्वी तो उससे भी अधिक। हाँ, और किसी को कुछ प्रश्न इस संबंध में? चार सौ सड़सठ। लोक के कितने भेद हैं? तीन, ऊर्ध्वलोक, मध्यलोक, अधोलोक। बराबर, इसमें कोई अब स्पष्टीकरण करने की जरूरत नहीं होती। ऊर्ध्वलोक हैं वो सारा का सारा सुमेरु पर्वत से ऊपर का जितना है वो सभी ऊर्ध्वलोक। वास्तव में वो भी सात राजू जितना है, क्योंकि बीच में मध्यलोक है, उसकी तो ऊंचाई केवल एक लाख योजन के आसपास ही है, इसलिए एक राजू में इतना निकाल दो, उतना अधोलोक है और उतना ही ऊर्ध्वलोक है। अधोलोक मध्यलोक तो नहीं वत है उसमें राजू के प्रमाण में। तो अधोलोक किसको कहते हैं? मेरु के नीचे सात राजू अधोलोक है, मतलब कितना है तो वो सात राजू, जिसमें अधो कर्म वाले निम्न कर्म वाले प्राणी रहते हैं उसको अधोलोक कहते हैं। ये इसकी आध्यात्मिक व्याख्या है। नीच कर्म वाले प्राणी रहते हैं उसको अधोलोक कहते हैं। तो मुख्यता से वहां नीच कर्म वाले रहते हैं। तो मुख्यता से कौन रहते हैं वहां पर? नारकी जीव रहते हैं, इसलिए इसको अधोलोक कहते हैं, और नीचे है इसलिए भी अधोलोक कहते हैं।
ये सब इसलिए पढ़ना जरूरी है कि बहुत से लोग ऐसा मानते हैं कि स्वर्ग भी यही है नरक भी यही है, स्वर्ग और नरक जैसे कोई वस्तुएं नहीं है, ऐसा बहुत से लोग मानते हैं। अगर आपके घर में सुख शांति है तो स्वर्ग है, और आपके घर में क्लेश है तो नरक है। इसका मतलब स्वर्ग और नरक कहीं और जगह नहीं है, तो ऐसा नहीं है। नरक के जैसा आपका घर हो सकता है, पर नरक नहीं हो सकता है। स्वर्ग के जैसा आपका घर हो सकता है पर स्वर्ग हो सकता, क्योंकि स्वर्ग में जो सुख है वो आपके घर में नहीं है, मध्यलोक में है ही नहीं। ऊर्ध्वलोक किसको कहते हैं? चार सौ उनसत्तर। मेरु के ऊपर के अंत पर्यंत ऊर्ध्वलोक है। चार सौ सत्तर। मध्यलोक किसको कहते हैं? तो एक लाख चालीस योजन मेरु की ऊंचाई के बराबर मध्यलोक है, जो भी आप अभी अपनों ने सब जानकारी की। चार सौ इकहत्तर। मध्यलोक का विशेष स्वरूप क्या है? तीन लोक का विशेष स्वरूप तो नहीं बता रहे, पर मध्यलोक का थोड़ा विशेष स्वरूप उसमें बताया। वैसे नक्शे से अच्छा पता चलता, पर आज अपने को समय भी नहीं है, फिर कभी इसको पढ़ेंगे अच्छे से, केवल यहाँ पर पढ़े पढ़ लेते हैं। मध्य लोक के अत्यंत बीच में एक योजन, एक लाख योजन चौड़ा गोल थाली की तरह जम्बू द्वीप है। एक लाख योजन मध्य लोक में अत्यंत बीच में, मतलब सबसे बीच में। फिर इसके चारों ओर ही ऐसे समुद्र हैं, ऐसे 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 द्वीप समुद्र। और वो कैसा है कि थाली की तरह। बाकी जितने भी जो द्वीप और समुद्र हैं वो चूड़ी की तरह गोल हैं, और ये थाली की तरह है, ऐसे फ्लैट। जम्बू द्वीप के बीच में एक लाख योजन ऊंचा सुमेरु पर्वत है, जिसका एक हजार योजन जमीन के भीतर मूल है और निन्यानवे हजार योजन पृथ्वी के ऊपर है, और चालीस योजन की चुलिका है। ये सब पढ़ लिया अपनों ने। जम्बू द्वीप के बीच में पश्चिम पूर्व की तरफ लंबे छह कुलाचल पर्वत पड़े हुए हैं। पर्वत मतलब पहाड़ हैं, तो ऐसे पहाड़ हैं, तो ये पहाड़ हैं वो क्या करते हैं, क्षेत्रों को बनाते हैं। एक पहाड़ है, उसके आगे एक क्षेत्र होगा, फिर बीच में पहाड़ होगा, फिर इसके बाद दूसरा क्षेत्र होगा, फिर फिर पहाड़ होगा, फिर तीसरा क्षेत्र होगा। ऐसे छह पहाड़ मिल करके, छह पर्वत मिल करके सात क्षेत्र बनाते हैं, इसलिए सात क्षेत्र बनते हैं।
जिनसे जम्बू द्वीप के सात खंड हो गए हैं, इन सात पहाड़ों से। इन सातों खंडों के नाम इस प्रकार हैं। पहला खंड है भरत खंड, फिर हेमवत खंड, हरिखंड, विदेह खंड, रम्यक खंड, हिरण्यवत खंड और ऐरावत खंड। ये इसके देश हैं, सात देश हैं, सात क्षेत्र हैं। विदेह क्षेत्र में मेरु से उत्तर की तरफ उत्तर कुरु और दक्षिण की तरफ देव कुरु हैं, ये भोग भूमियां हैं। तो ये जो विदेह क्षेत्र हैं उसमें दोनों तरफ एक एक और क्षेत्र हैं, उत्तर कुरु और देव कुरु। वहां पर भोग भूमियां हैं, शाश्वत भोग भूमि कहते हैं। सावधान, उसमें सभी भोग भूमियां जीव रहते हैं। भोग भूमियां तीन प्रकार की होती हैं, उत्तम, मध्यम और जघन्य। तो ये देव कुरु और उत्तर कुरु है, वो तो उत्तम भोग भूमि है, जहां पर तीन पल्य प्रमाण आयुष्य वाले स्त्री और पुरुष होते हैं, मतलब मनुष्य होते हैं। उनकी लंबाई तीन कोस के बराबर होती है ऊंचाई, और वो तीन दिन में एक बार आहार लेते हैं। इसके बाद मध्यम भोग भूमि है, वहां पर दो पल्यों का आयुष्य होता है और उनकी ऊंचाई दो कोस बराबर होती है। फिर जघन्य भोग भूमि होती है, वहां एक कोस प्रमाण उनकी लंबाई होती है, ऊंचाई, और उनके एक दिन छोड़ करके आहार होता है। तो इसमें जो छह क्षेत्र, सात क्षेत्र, इसमें भरत, विदेह और ऐरावत, ये तो तीनों कर्म भूमियां हैं। ये जो हेमवत और इधर से हिरण्यवत, ऐरावत के निकट हैं और भरत के निकट हैं, ये ये दोनों हैं वो जघन्य भोग भूमियां हैं। और हर विदेह के दोनों तरफ हरि और रम्यक, ये मध्यम भोग भूमियां हैं। और फिर विदेह क्षेत्र के आजू बाजू का उत्तर कुरु और देव कुरु वो उत्कृष्ट भोग भूमियां कहलाता है। तो ये सात खंडों में चार तो भोग भूमियां हैं और तीन कर्म भूमियां। तो पंद्रह कर्म भूमियां ऐसा कहते हैं, वो कैसे हुई पंद्रह, कैसे गिनाएंगे? यहाँ तो कर्म भूमि तीन ही हुई, एक दो तीन, और कर्म भूमि तो कुल कितनी है? पंद्रह। भोग भूमियां कुल कितनी है? तीस। तो वो गणित कैसे लगाई? कल लगाई थी।
Yes, very good. Narsinh भाई is very जागृत हमारे। आवाज है, पर उसमें भी ढूंढना पड़ता है ना। तो भरत क्षेत्र कितने? पांच। ऐरावत क्षेत्र कितने? पांच। विदेह क्षेत्र कितने? पांच। तो कितनी कर्म भूमियां हुई? पंद्रह। अच्छा है, देवकुरु क्षेत्र कितने? पांच। उत्तर कुरुक्षेत्र कितने? पांच। तो कितने हो गए? दस। तो उत्कृष्ट भोग भूमियां हुई। हेमवत क्षेत्र कितने? पांच। सभी पांच पांच ही होंगे, ये सभी पांच पांच ही होंगे सारे के सारे। क्यों पांच पांच होंगे? क्योंकि ये जितने नाम है ना, जम्बूद्वीप में सात नाम है, अब धातकी खंड में इसके जस्ट डबल होंगे, पर नाम यही है। वहां दो भरत क्षेत्र हैं, दो हेमवत क्षेत्र हैं, दो हरि क्षेत्र हैं, दो विदेह क्षेत्र हैं, दो रम्य क्षेत्र हैं, दो हिरण्यवत क्षेत्र हैं और दो ऐरावत क्षेत्र हैं, दो देव कुरु हैं, दो उत्तर कुरु, ऐसे चौदह क्षेत्र हैं वहाँ। उसी प्रकार से पुष्करार्ध द्वीप में भी यही किए चौदह हैं, दो भरत क्षेत्र हैं, दो हेमवत क्षेत्र हैं, इसी प्रकार चौदह। तो सात चौदह चौदह कितने हुए कुल क्षेत्र? थर्टी फाइव क्षेत्र हुए। उसमें पंद्रह कर्म भूमियां हैं और तीस भोग भूमियां हैं। ऐसे समझ लेना। ये सारा एक बार दिमाग में बिठा लेना पड़ता है, नहीं तो चक्री घूम जाती है। अभी के तो दो, अभी के तो तीन, ऐसा। और कोई बात नहीं, नहीं आए तो चलेगा। भोग भूमि में आहार कल्प वृक्षों से होता है, अपने जैसा तो नहीं होता है, परंतु अपने से थोड़ा बेहतर होता है। वहां तो इतना आहार करते हैं, आंवले के जैसा, बोर के जैसा, इतना ही होता है। एक गोली खाते हो बस, और उनके एक दो, दो तीन दिन चलती है वो गोली। वहां के लोगों को ज्यादा भूख लगती, पापी लोगों को ज्यादा भूख लगती है। <laughs> पापी लोगों को जितना जितना पाप कम उतना उतना भूख, क्योंकि भूख है वो कौन सा कर्म है? और वो असाता वेदनीय है कि साता में आता है? असाता वेदनीय है। उनके असाता बहुत कम होता है, होता है थोड़ा सा होता है, और एक गोली खा लेते हैं, काम चल गया बस। हाँ, लंबाई तो बताया ना अभी, एक कोस, दो कोस, तीन कोस, ये सारा बताया अभी।
मनुष्य में भी जिनको ज्यादा भूख लगती है उसके पाप का उदय ज्यादा। हाँ, क्या किया जाए? पाप का उदय होने से व्यक्ति पापी नहीं होता है, पाप के उदय में पाप रूप परिणाम होने से पापी होता है। समझ में आया? हमारे बहुत पाप का उदय है तो हम पापी हो गए क्या? नहीं, पर उस पाप के उदय में वो पाप भाव करता है, पापी, पापी उसको कहते हैं, क्योंकि भाव से जीव पापी और पुण्यवान होता है। क्षुधावेदनी कर्म का उदय है वो पुद्गल है, वो पौद्गलिक विपाक है, उससे पापी नहीं हो रहा है व्यक्ति। उसमें खाने की तीव्र लालसा, उसके कारण से उसको जो आकुलता, वो पाप का उदय है, वास्तविक पाप वो है उसकी। हाँ, पूर्व भव में हमने ने बहुत अच्छी तरह से खाया पिया, गृद्ध होकर के किसी को भूखा रखा, तो अभी हम भी भूखे हैं ऐसे। अब उसका उदय आया है, उदय आया है तो हम पापी हो जाएं ऐसा कोई जरूरी? आया तो आया, क्या दिक्कत है? शांति से, अपने साहिब जी कहते हैं भूख लगे तो शांति से थोड़ा दस मिनट बैठो। उपवास किया है और पारणा का दिन है तो एकदम टूट नहीं पड़ने का है, थाली में आया और शांति से। जम्बूद्वीप के चारों तरफ खाई की तरह बैठे हुए दो लाख योजन चौड़ा लवण समुद्र है। अब जम्बूद्वीप एक लाख योजन, अब उसके चारों तरफ दो लाख योजन का लवण समुद्र है। <clears throat> समुद्र है, खारा पानी है, इसलिए उसको लवण समुद्र कहते हैं। लवण समुद्र को चारों तरफ बैठे हुए, मतलब कवर्ड करके, चार लाख योजन चौड़ा धातकी खंड द्वीप है। तो धातकी खंड द्वीप है वो जम्बूद्वीप से कितना गुना हो गया? जम्बूद्वीप से धातकी खंड कितना गुना हो गया? डबल कैसे हो गया? डबल तो लवण समुद्र है, और लवण समुद्र से डबल धातकी खंड है, तो कितना खंड कितना हो गया? चार गुना हो गया। जम्बूद्वीप से चार गुना धातकी खंड है। थोड़े जागृति पूर्वक जागृत रहना इसमें। इस धातकी खंड द्वीप में दो मेरु पर्वत हैं और क्षेत्र कुलाचल आदि सब रचना जम्बूद्वीप से दूनी है, इसलिए पांच क्षेत्रों में पांच मेरु पर्वत हो जाएंगे। ऐसे धातकी खंड को चारों तरफ बेड़े हुए आठ लाख योजन कालोदधि समुद्र है।
और कालोदधि को बेड़े हुए 16 लाख योजन चौड़ा पुष्करवर द्वीप है। तो अभी जम्बू द्वीप से पुष्करवर द्वीप है वो कितना अधिक है, कितना गुना अधिक है? जम्बू द्वीप से पुष्करवर द्वीप, धातकी खंड द्वीप कितना गुना है? 4 गुना। पुष्करवर द्वीप कितना गुना है? डबल कैसे हो गया? 16 गुना हो गया। कितना गुना हो गया? 16 गुना हो गया, क्योंकि बीच में जो समुद्र आता है वो डबल है, उसका डबल वो है, तो 16 गुना हो गया। पुष्करवर द्वीप के बीचों बीच वलय के आकार चौड़ाई पृथ्वी पर 1022 योजन, बीच में 723 योजन, ऊपर 424 योजन, ऊंचा 1731 योजन और जमीन के भीतर 427 योजन जिसकी जड़ है, ऐसा मानुषोत्तर नाम का पर्वत पड़ा हुआ है। कहां पर है ये पर्वत? कौन से द्वीप में? पुष्करवर द्वीप में। तो पुष्करवर द्वीप आधा पूरा खत्म होता है, इसके बाद आधे में वो है, जिससे पुष्कर द्वीप के दो खंड हो गए। पुष्कर द्वीप के पहले अर्ध भाग में जम्बू द्वीप से दूनी दूनी अर्थात धातकी खंड द्वीप के बराबर सब रचना है, मतलब दो भरत क्षेत्र हैं, दो विदेह क्षेत्र हैं, ऐसा सब। जम्बू द्वीप, धातकी खंड और पुष्करार्ध द्वीप तथा लवण समुद्र और कालोदधि समुद्र, इतने क्षेत्रों को नरलोक कहते हैं। ये नरलोक में कौन कौन से क्षेत्र आ गए? जम्बूद्वीप, लवण समुद्र, धातकी खंड, कालोदधि समुद्र और पुष्करार्ध द्वीप। इतना मिला करके नरलोक अर्थात मनुष्य लोक होता है। ये इसमें अढ़ाई तो द्वीप आ गए और दो समुद्र आ गए, दो समुद्र और ढाई द्वीप, ऐसा मनुष्य लोक। समुद्र में तो मनुष्य नहीं, तो द्वीपों में मनुष्य होते हैं, पर उन समुद्र के तटीय तटों पे द्वीप हैं, उसमें कुभोग भूमियां हैं, कुमानुष उसमें। लवण समुद्र और कालोदधि समुद्र में उनके तटीय प्रदेशों पर द्वीप हैं, उन द्वीपों में कुमानुष रहते हैं, मतलब भोग भूमियां, कुभोग भूमि के जीव रहते हैं। ऐसे छन्नू द्वीप हैं, उन छन्नू द्वीपों में वो रहते हैं, कुभोग भूमि कहते हैं। पांच मेरु संबंधी, हाँ, पुष्करवर द्वीप के आगे परस्पर एक दूसरे को बैठे हुए दूने दूने विस्तार वाले मध्य लोक के अंत पर्यंत द्वीप और समुद्र हैं। फिर इसके आगे एक द्वीप एक समुद्र, एक द्वीप एक समुद्र, एक द्वीप एक समुद्र, ऐसे चलते जाओ।
पांच मेरु संबंधी पांच भरत, पांच ऐरावत, देवकुरु और उत्तर कुरु को छोड़कर पांच विदेह, इस प्रकार सब मिलकर के पंद्रह कर्म भूमि हैं। पांच हेमवत, पांच हिरण्यवत, इन दस क्षेत्रों में जघन्य भोग भूमि है। पांच हरि और पांच रम्यक, इन दस क्षेत्रों में मध्यम भोग भूमि है। और पांच देवकुरु और पांच उत्तर कुरु दस क्षेत्रों में उत्तम भोग भूमि है। जहां पर असी, मसी, कृषि, सेवा, शिल्प और वाणिज्य, इन षट कर्मों की प्रवृत्ति हो उसको कर्म भूमि कहते हैं। जहां इनकी प्रवृत्ति न हो उसको भोग भूमि कहते हैं। भोग भूमि का मतलब ऐसा नहीं कि जहां भोग भोगते हैं। भोग भूमि का अर्थ ऐसा होता है कि जहां अपने को मेहनत नहीं करनी पड़ती है और इजीली जो चाहिए वो मिल जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि उनको ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए, वो मंदकशाही लोग हैं, परंतु उनको इजी अप्रोचेबल होती है हर चीज़ उसके। मनुष्य क्षेत्र के बाहर के समस्त द्वीपों में जघन्य भोग भूमि की रच-, सी रचना है। मनुष्य क्षेत्र के बाहर जितने भी द्वीप हैं वो द्वीपों में भी कुछ न कुछ तो रचना होगी, तो जघन्य भोग भूमि जैसी रचना होती है। अर्थात वहां पर जितने भी तिर्यंच रहते हैं, क्योंकि मनुष्य तो रहते नहीं है वहां पर, तिर्यंच रहते हैं, संज्ञी पंचेंद्रिय तिर्यंच वगैरह रहते हैं, तो वो, वो तिर्यंच हैं, वो तिर्यंच वो एक कोस के ऊंचे और इस प्रकार से जघन्य भोग भूमि में जैसे मनुष्य रहते हैं ना, एक पल्ले की आयु वाले, एक कोस ऊंचे, इस प्रकार के वहां पर असंख्यात द्वीप समुद्रों में इस प्रकार से रहते हैं, स्वयंभू रमण द्वीप के पहले पहले सब। किंतु अंतिम स्वयंभू रमण द्वीप के उत्तरार्ध में तथा स्वयंभू रमण द्वीप सम-, समुद्र में और चारों कोनों की पृथ्वियों में कर्म भूमि की सी रचना है। तो अब ढाई द्वीप से लगा करके स्वयंभू रमण समुद्र का, स्वयंभू रमण द्वीप का आधा भाग, वहां जो असंख्यात द्वीप समुद्र है वहां तो जघन्य भोग भूमि जैसी रचना रहती है। और आधा जो स्वयंभू रमण द्वीप है और पूरा स्वयंभू रमण समुद्र है, वहां पर अपने यहाँ पंचम काल में जिस प्रकार से रचनाएं रहती हैं उस प्रकार से कर्म भूमि की रचना होती है। पंचम काल जैसी सारी व्यवस्थाएं होगी वहां पर। लवण समुद्र और कालोदक समुद्र में छन्नो अंतर्द्वीप हैं जिनमें कुभोग भूमियों की रचना है, अभी आपको बताया। वहां मनुष्य ही रहते हैं, उन मनुष्यों की आकृतियां नाना प्रकार की कुत्सित हैं। बोले वो मनुष्य तो हैं, परंतु किसी का मुंह बंदर जैसा है, किसी का कुत्ते जैसा है, किसी का शेर जैसा है, किसी का एक, एक ही कान होता है तो लंबा कान होता है, ऐसे वस्त्र की तरह से घसीटता जाता है। किसी की पूंछ होती है तो बड़ी लंबी पूंछ होती है, किसी का टेढ़ा नाक होता है, ऐसे विचित्र विचित्र प्रकार के वहाँ पर मनुष्य रहते हैं, इसलिए उसको कुमानुष ऐसा कहते हैं। हाँ हाँ, तो उनको कोई दुख नहीं होता है। कुमानुष है इसका मतलब उनको कोई दुख होता है ऐसा नहीं है। सुविधाएँ अच्छी हैं उनके पास, कोई ऐसा नहीं कि उनको खाने पीने की कोई दिक्कत होगी वगैरह। असाता का उदय भी अपने से बहुत कम है उनके, और उनको वो सारी चीज़ें कुमानुष हैं तो इसका अर्थ ये तो नहीं है कि उनको कोई ऐसी फीलिंग होती होगी कि देखो मेरा कैसा चेहरा है, ऐसा ऐसी फीलिंग भी नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? सब कैसा है। <laughs> अगर कोई यहाँ से जाए और आधे लोग अच्छे गोरे गोरे हो और अच्छे मुख वाले हो और आधे ऐसे हो तो उनको फील होता है, परंतु वहाँ तो सब ऐसे हैं इसलिए कोई फील होता, इसलिए वहाँ के सुखी हैं। कुमानुष भी अपने से अधिक साता है उनके। क्यों? क्योंकि वहाँ भी भोग भूमि है, वो भोग भूमि है, परंतु भोग भूमि। माइक पे बोलो, आपके पास माइक पड़ा है।
भोग भूमि और कुभोग भूमि के जीव चारों गतियों का बंध करते हैं, क्योंकि उनकी कसा इतनी मंद होती है इसलिए।
हाँ, नहीं, वर्तमान में तो वो तो देवलोक में ही जाएँगे अभी, परंतु गति का बंध होता है, आयुष्य का बंध वो नियम से देवलोक का करते हैं, पर गति का बंध तो चारों गतियों का कर सकते हैं, इसमें तो क्या दिक्कत है। आयुष्य बंध उनके भोग भूमि के जीवों के केवल और केवल देवगति का ही होता है, उसमें कुभोग भूमि और इसमें जितने सम्यक दृष्टि जीव हैं वो सारे के सारे सौधर्म ईशानंद्र वहाँ पर जन्म लेते हैं, और बाकी जितने भी हैं वो भवंत्रिक आदि में जन्म लेते हैं, ऐसा उसको। परंतु वो देवयोनि में ही जाएँगे भोग भूमि के जीव, क्योंकि वहाँ पर इतनी मंद कषाय होती है इसलिए। हाँ, इस तरह की आकृतियाँ क्यों होती है, इसका क्या कारण है ऐसा का? कुभोग भूमि के जीवों की पाप का उदय, हाँ, ऐसे ही नाम कर्म उन्होंने बांधा है तो इसका उदय होता। आ, लड़ते झगड़ते नहीं है, एकदम शांति से। लड़ना झगड़ना वास्तव में क्यों होता है पता है? कि संसाधनों की जो अभाव के कारण से लड़ना झगड़ना होता है अथवा उसकी अव्यवस्था से होता है। तो जितने खाने पीने के रहने वगैरह के जो संसाधन हैं वो किसी को ज़्यादा मिलते हैं, किसी को कम मिलते हैं, तो लड़ाई झगड़ा होता है। वहाँ सबको जो चाहिए वो मिलता है, तो इसलिए उनके कभी लड़ाई झगड़ा होता नहीं है। भूख लगी खाना मिल गया, सोना है आराम से गुफाओं में रहते हैं, घर मिल गए, पेड़ के नीचे रह लेंगे, सब आराम से मस्त हैं।
सबको एक जैसा ही होता है, क्योंकि सारे सबका पुण्य का उदय एक जैसा रहता, एक जैसा, कम ज्यादा कहाँ होता नहीं। लड़ाई झगड़े क्लेश ये सब इस कर्म भूमि में होते हैं, बाकी इस पूरे तीनों लोकों में कहीं नहीं होते हैं, केवल एक आपके नरक में और ये कर्म भूमि में, बस यही लड़ाई झगड़ा क्लेश होता है। बाकी देवलोक में मस्ती से रहते हैं, भोग भूमियों में मस्ती से रहते हैं, सब जगह मस्त हैं। चलो, और किसी को कुछ प्रश्न है? अपने ये पूरा हो गया। अब इसकी परीक्षा ली जाएगी 22 तारीख को। अभी थोड़े समय परीक्षा की तैयारी के लिए स्वाध्याय प्रवृत्ति बंद, <laughs> 8-10 दिन परीक्षा की तैयारी के लिए मिलते हैं, फिर आकर के एक बार अपन इसका रिवीजन जरूर करेंगे। पर ये बहुत महत्व का अध्याय है, उसमें जो सैद्धांतिक पक्ष जितना है वो सारा का सारा है, मार्गणा वगैरह, जीवों के भाव, ये सब बहुत महत्व की वस्तुएं, जन्म का प्रकार, ये सारी चीजें अच्छी हैं। प्रश्न जिसको पूछना है प्लीज अब माइक में पूछे। हाँ,
देवगति से भी मंद कसाई भोग भूमि में होते, मतलब देवगति से भी कसाई मंदता।
नहीं, ज्यादा मंद कषाय देवगति के है और भोग भूमि के कर्म भूमि की अपेक्षा से मंद कषाय। ऐसा नहीं कि वो देवलोक से भी ज्यादा मंद कषाई है, ऐसा नहीं, मनुष्य है वो तो। देवों के असाता का उदय अधिक होता है, मनुष्यों के कम होता है, तो मनुष्य की अपेक्षा ज्यादा। अब ऐसा मान लो नहीं कि अमेरिका विकसित देशों के लोग हैं ना, वो भोग भूमियां हैं, और अविकसित देशों के लोग हैं जैसे भूटान ने, बंगा, बांग्लादेश ने, पाकिस्तान ने, ये सभी के सभी क्या है, कर्म भूमि, ऐसा समझ लो, बस इतना अंतर है सारा।
लेकिन क्योंकि उनकी आयु का बंध ऐसा होता ना कि वो तो भोग भूमि के होके देवगति का बंध करते हो, देवगति वाले तो अन्य गतियों में भी जाते, इसलिए।
तो देवगति वाले तो अन्य गति में, क्योंकि वो पुण्य खर्च कर रहे हैं ना, इसलिए। पर पुण्य का उदय तो ज्यादा है, पर वो खर्च करके तो कहाँ जाएँगे, नीचे ही जाएँगे, ऐसा। तो उनके पुण्य का उदय तो अधिक है, परंतु उसमें भोग करते हैं, पुण्य के उदय में जब हम भोग करते हैं तो कषाय तीव्र होती है, तो नया पाप बांधते हैं। पहले का पुण्य का उदय है तो नया पाप वो बांधते ऐसा।
ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं, कषाय की मनता भी नहीं है उनके, क्योंकि लेश्या, भोग भूमि के जीवों की लेश्या तो कृष्ण भी होती है, और वहाँ की पीत लेश्या से कम होते ही नहीं है देवलोक में। हाँ, कितने भी भोग भूमि कोई भी कितने वगैरह तो वो वहाँ होते ही नहीं। साता का उदय यहाँ पर सिद्धांत दृष्टि से चलना हमेशा कि जहाँ जिसके साता का प्रकृष्ट उदय होता है उतना उतना उसके जीव को सुख रहता है, मतलब सुख है वो, और सुखी जीव है उसकी आकुलता कम होती है, और मनुष्यों से अधिक साता का उदय देवों के, तो भले मोह भूमि का मनुष्य हो तो भी उसके साता का उदय तो कम है उसके, इस अपेक्षा से वहां ज्यादा कम।
जब आप कृष्ण लेस्या इधर पे कह रहे हैं कि भोग भूमि में कृष्ण लेस्या वाले होते हैं, तो फिर मंद कसाई कैसे हुई कृष्ण लेस्या में? तो
ऐसे एक लेश्या में अनेक प्रकार के, अभी जैसे हम मनुष्य है ना, तो हमारे छह लेश्याएं हैं। सम्यक दृष्टि मनुष्य की भी छह लेश्या होती है, छठ-, छठे गुण स्थानवर्ती की भी होती है, पांचवें गुण स्थानवर्ती की भी छह लेश्या होती है। तो वहां भी वो मन तीव्र कषाई नहीं है, अब उनके अनंतानुबंधी नहीं है, मिथ्यात्व नहीं है, अप्रत्याख्यान प्रत्याख्यान है तो भी इसकी तो, तो वो लेश्या तो हो सकती है, उसमें तो कोई दिक्कत। पर देवों के कुछ भी करें उनके पीत लेश्या से कम होती ही नहीं है। कितना भी उनको ये जो ईर्ष्या भाव वगैरह ये जो चलता है ना, उसको तो वो तो देवगति का, देवगति में भी कहीं दुख है थोड़ा सा, संपूर्ण रूप से सुखी नहीं है, ऐसा प्ररूपण करने के लिए वहां का है। वहां ऐसे ईर्ष्यालु ने ऐसे नहीं होते हैं, हम जिसको ईर्ष्या कहते हैं ना वैसी ईर्ष्याएं वहां नहीं होती हैं किसी भी प्रकार है। वहां कैसा होता है पता है? मीठी ईर्ष्या होती है। मीठी ईर्ष्या कैसे होती है पता है? कोई एक माँ है, उसकी, उसकी पुत्री है, तो उसकी माँ की सुंदर, बहुत सुंदर है वो, पर उसकी बेटी जब सोलह साल की हुई तो वो उससे अधिक सुंदर है। अब उस माँ को भी थोड़ी थोड़ा हो जाता है कि यार देखो अब तक लोग मुझे ही सुंदर कह रहे थे, अब मेरी बेटी को सुंदर कहते हैं। तो उससे थोड़ी एक मीठी सी ईर्ष्या हो जाती है उसको कि देखो मेरे से भी कोई सुंदर हो गया। पर इसका अर्थ यही थोड़ी कि वो इसका ये अहित चाहती है। देवलोक में कोई किसी का अहित नहीं चाहता है जरा भी, बस उसके कारण से उनको ऐसा होता है कि देखो इन्होंने कितना अच्छा कर्म किया है, उस कारण से उनको इस प्रकार की रिद्धियां सिद्धियां मिली, मैंने नहीं किया है, उनको खेद होता है, ईर्ष्या नहीं होती है। तो उसकी उत्पत्ति का एक थोड़ा सा कारण होता, बाकी उनकी लेशा बिगड़ती नहीं है कभी भी। यही तो साता के उदय का यही तो चमत्कार होता है कि वहां लेशा बिगड़ने नहीं देता है उनके।
वो मनोरंजन है। हम जैसे नाटक करते हैं ना, और वो पूरे गांव का जम्बूद्वीप को तहस नहस कर दे, ऐसी भी शक्तियां होती है उनकी, देवों के, परंतु फिर भी उनके क्रोध नहीं है। समझ में आ रहा है? कुतूहल है बस वो। जैसे अपन नाटक करते हैं ना, नाटक में अपना वो बहुत बड़ा वो महल बनाया ना, फिर वो फिल्मों में तोड़फोड़ नहीं करते हैं ऐसा, पर फिल्म तो फिल्म ही है। <laughs> ऐसा। हाँ, फिर भी उनकी, फिर भी उनकी पीत लेशा से नीचे नहीं होती है, सिद्धांत वचन है। हाँ, अब ये देखो, पाप का उदय कृष्ण लेशा में अधिक कि पीत लेशा में अधिक? बंध किस लेशा में अधिक होगा? कृष्ण लेशा में अधिक होगा। और वो तोड़फोड़ कर रहा है तो भी उनकी इतनी अधिक लेशा नहीं है। ये तोड़फोड़ नहीं कर रहा है तो भी ये कृष्ण लेशा में बैठा हुआ है। परिणामों की विचित्रता है। वास्तव में क्या है कि ये योग्य द्रव्य क्षेत्र काल भाव को लेकर के कर्म आते हैं। वहां देवलोक में इसी प्रकार का कर्म का उदय है कि उसकी प्रवृत्ति कोई भी होगी पर परिणाम उस प्रवृत्ति के अनुसार नहीं होगा। ऐसा यहां प्रवृत्ति कम होगी, परिणाम अधिक होंगे। बैठा बैठा भी यहां सातवीं नरक बांध लेता है, बैठा बैठा, और वहां तोड़फोड़ कर रहा है तो भी नरक में जाने का बांधता ही नहीं। सारों कुछ गांव के गांव भस्म कर दे वो देव, तो भी ज्यादा से ज्यादा तिर्यंच में जा सकता हो, नरक में नहीं जा सकता। और यहां बैठा बैठा वो राघव मत्स्य, वो तंदुल मत्स्य जैसा बैठा बैठा कोई प्रवृत्ति नहीं कर रहा, बैठा बैठा कर रहा है। ये उस क्षेत्र का के प्रभाव के कारण से, उस देवगति नाम कर्म के कारण से इस प्रकार, इसी प्रकार के परिणामों का उसका बंध है और ऐसे ही प्रकार के परिणामों का उदय है। उसमें अपन कुछ कर सकते नहीं। हम केवल कषायों वगैरह को प्रवृत्ति से नापते हैं। कभी भी कषाय प्रवृत्ति से नहीं होती, कषाय हमेशा अभिप्राय से होती है। बच्चे खेल रहे हैं, आप कबड्डी खेलेंगे तो एक दूसरे को मारेंगे पीटेंगे नहीं, पैर खींचेंगे, ये करेंगे, और ऐसा है कि कपड़े फाड़ देंगे <laughs> सारे, फाड़ेंगे कि नहीं फाड़ेंगे? खेल कभी फुटबॉल खेलते हैं वगैरह, एक को गिरा देंगे, आटी लगा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, पर लास्ट में क्या करेंगे? ये सब क्या था? ये सब खेल था। वो अभी इसी अभिप्राय को लेकर के उतरे हैं। तो वो जो नारकी जीवों को तड़प तड़पाने के लिए जाते हैं तो किस लिए जाते हैं? पहले से ही तड़प रहे हो तो चलो अपन उनको मनोरंजन करते हैं, खेल खेल देखते हैं, जो तड़पता है उसको खेल देखते हैं। परंतु कषाय भाव से, वैर भाव से कोई जाएगा। नारकियों का आपस में वैर होता है, देव का नारकियों से वैर नहीं होता है, वो आपस के वैर को देख करके आपस में भिड़ाएंगे और कोई ज्यादा उछल कूद करेगा तो उसको दो चार लगा देंगे, पर उनके कोई वैर भाव, उनके तो अगर वो नारकी किसी नारकी से वैर भाव तो उसको लड़ा देंगे, दूसरा आया तो उसको भी लड़ा देंगे, उनको किसी से कोई पक्षपात नहीं कि इसी नारकी को पर्टिकुलर इसको ही मेरे को वो करना है, ऐसा उनको कोई पक्षपात देवों को, वो तो जो परेशान होना चाहता है उसको परेशान करेंगे। ये अपक्षपात रहितता है। और यहां कषाय मंद पड़ जाते हैं, पक्षपात में कषाय तीव्र होते हैं कि मेरे को इसकी तरफ रहना है, यहां आप कषाई हो गए, मुझे किसी तरफ नहीं रहना है, मुझे तो दोनों का खेल खेल देखना है। कषाय कम होगी आपके। भारत पाकिस्तान का मैच चल रहा है और उस समय आप किसी पक्ष में खड़े हो तो आप कषाय भाव से हो, किसी पक्ष में नहीं खड़े हो तो आप निष्कषाय भाव से खड़े हो। जिसका भी जो भी आउट हो तो अपना अच्छा है, इसमें क्या दिक्कत है। जो भी सिक्सर मारे तो अपने तो अच्छा है, अपने का तो केवल खेल देखना, ये इंटेंशन है उनका, और इसलिए उनकी लेशा बिगड़ती नहीं है। और कोई ये नगर उजाड़ देते हैं, ये करते हैं तो क्रोधवश नहीं करते हैं, वो कोई किसी का अहित करता है इसलिए करते हैं। एक दूसरे के कार्यों में विघ्न डालते हैं, जैसे नाग कुमार हैं वो असुर कुमार, वो आ-, आपस में विघ्न डालते हैं। वो कोई काम करता है तो उसको आके डिस्टर्ब करेंगे, वो कोई काम करता है तो उसको आके डिस्टर्ब करेंगे, परंतु फिर भी उनकी लेशा नहीं बिगड़ती है। ऐसा है,
लेकिन जब देवों का नारकियों से राग हो सकता है तो द्वेष या वैर क्यों नहीं हो सकता?
वैर कम होता है क्योंकि नारकी नारकी का परस्पर वैर होता है, वो तो कुतूहलवश होते हैं उनके। जो लड़ना चाहते हैं, अभी बच्चे होते हैं यहाँ पर, तो मुर्गे एक दूसरे से लड़ना चाहते तो मुर्गों को लड़ाते हैं। अब गाय हैं वो लड़ना नहीं चाहते, गायों को कभी नहीं लड़ाते, गायों को नहीं लड़ाएंगे क्योंकि वो लड़ना ही नहीं चाहती है, उसका स्वभाव नहीं है। तो जो मनोरंजन के लिए प्रस्तुत है उसका मनोरंजन कर लेते हैं, जो नहीं है उसका नहीं करते। उनको तो अपने मनोरंजन से मतलब है बस, और कुछ नहीं। ये सब भाव का खेल है, आपके इंटेंशन, आपका अभिप्राय क्या है इसके ऊपर है। कषायवश करोगे आप तो आपका तीव्र होगा, और कषाय नहीं है तो आपके तीव्र होगा नहीं। कषायवश का यहाँ पर द्वेष बुद्धि से, इसका अहित हो जाए इस बुद्धि से जो करना, उसका नाम कषायवश कहलाता है। बाकी तो कषाय तो सब राग द्वेष है। बहुत सारा चिंतन के विषय हैं ये सारे विषय। हम कषायों के स्वरूप को वगैरह जब अच्छी तरह से जानेंगे, इन कर्मों के बारे में चिंतन मंथन करेंगे कि किस कर्म के उदय में क्या-क्या प्रवृत्ति होती है, उसमें लेशा का कहाँ तक होता है, परिणाम कहाँ तक जाते हैं, प्रवृत्ति कहाँ तक जाती है, उस प्रवृत्ति करने में क्या अभिप्राय, किस अभिप्राय से कौन-कौन सी प्रवृत्तियाँ हो सकती है, उसमें किस-किस प्रकार का परिणमन हो सकता है, ये सब बहुत गहन बातें हैं।
गहन बात छे शिष्या कही संक्षेपे सा। चार गतियों का सब ऐसा कैसा। चलो तो अपना आज समाप्त करते हैं। थोड़े दिन अभी गैप पड़ेगा, मैं आज थोड़ा तारंगा जा रहा हूँ एकांत सेवन के लिए। અઠવાડિયું ત્યાં રોકાઈશું, સોમવારે લગભગ સાંજ સુધી પાછું આવવાનું થશે। सबको धर्म ध्यान करें अपने आराम से। ओ सुखधाम अनंत सुसंत चही, दिन रात्र रहे ध्यान मही। पर शांति अनंत सुधामय जे, प्रणमो पद ते वर ते जय। ओ प्रणमो पद ते वर ते जय। सदगुरु परम कृपालु त्रिलोकनाथ की जय, सब संतन की आनंद घन। ओम जय सदगुरु।